कोविड के बाद हेल्थ इंश्योरेंस की अहमियत लोगों को समझ आई है, लेकिन हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी पर 18 परसेंट GST के चलते ये महँगा हो जाता है और लोग उससे बचते नजर आते हैं। इंश्योरेंस कंपनियाँ चाहती हैं कि GST में कटौती की जाए और इसके लिए उनकी सरकार से बातचीत चल रही है, लेकिन सरकार GST में कटौती कर 5 परसेंट तक करना चाहती है, लेकिन इनपुट क्रेडिट को लेकर पेंच फंस गया है। इंश्योरेंस कंपनियाँ इनपुट क्रेडिट के फायदे छोड़ने को राजी नहीं है। क्या है पूरी खबर, ज़्यादा जानकारी दे रहे हैं हमारे सहयोगी अनुराग शाह।
कोविड के बाद जो है हेल्थ इंश्योरेंस का जो चलन है वो बढ़ा है, हेल्थ इंश्योरेंस की डिमांड बढ़ी है, लेकिन जो 18 परसेंट GST है हेल्थ इंश्योरेंस के प्रीमियम पर वो एक काफ़ी बड़ी बाधा है हेल्थ इंश्योरेंस के पेनिट्रेशन को बढ़ाने के लिए। तो एक बार फिर जो हेल्थ इंश्योरेंस पे GST को कम करने की चर्चाएँ हैं वो तेज हो गई है। इंश्योरेंस कंपनियों की मांग है कि इस अट्ठारह परसेंट जो GST है उसको कम किया जाए, इसे घटाया जाए, क्योंकि इसी वजह से हेल्थ इंश्योरेंस का पेनिट्रेशन इतना ज़्यादा तेज़ी से नहीं हो पा रहा है। कंपनियों की जो बातचीत चल रही है उसके मुताबिक जो उनको संकेत दिए गए हैं कि सरकार भी चाहती है कि हेल्थ इंश्योरेंस को पेनिट्रेशन को बढ़ाने के लिए GST की दर कम होनी चाहिए, लेकिन अभी तक की जो बातचीत है वहां पर संकेत दिए गए कि सरकार पाँच परसेंट GST के लिए तैयार हो सकती है, लेकिन बिना इनपुट टैक्स क्रेडिट के। तो अगर बिना बिना कोई इनपुट टैक्स क्रेडिट मिलता है तो ये इंश्योरेंस कंपनियों के लिए काफ़ी नेगेटिव होगा, उनके लिए लॉस में रहेगी इंश्योरेंस कंपनियां, क्योंकि अभी जो अट्ठारह परसेंट GST चुकाया जाता है हेल्थ इंश्योरेंस प्रीमियम पे, वहां पर इंश्योरेंस कंपनियां पूरी तरह से इनपुट टैक्स क्रेडिट ले सकती है। तो आने वाले दिनों में देखना होगा कि किस तरह का एक सहमति बनाई जाती है, क्योंकि जो हेल्थ इंश्योरेंस का मार्केट है काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है। हमने देखा कोविड के बाद यहाँ पर पंद्रह से पंद्रह परसेंट से ज़्यादा की ग्रोथ है, सात साठ हज़ार करोड़ से ज़्यादा का प्रीमियम जो है इंश्योरेंस कंपनियों के द्वारा कमा अर्जित किया गया है। और जो सरकार की मंशा है कि हर किसी को इंश्योरेंस की पहुँच तक लेके आना, तो वहाँ पर भी एक काफ़ी ज़रूरी कदम है कि GST की दर को कम किया जाए। तो इंश्योरेंस कंपनियों की मांग है कि इनपुट क्रेडिट टैक्स क्रेडिट जारी रहे, लेकिन अट्ठारह परसेंट जो GST है उसे कम करके बारह परसेंट तक लाया जाए।